Hello friends, welcome to our YouTube channel GK competition academy. Friend, आज की इस क्लास में इंपॉर्टेंट इंडिया Gk की भारत दर्शन श्रृंखला के अंतर्गत अंडमान और निकोबार द्वीप समूह केंद्र शासित प्रदेश से जुड़े सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे। फ्रेंड्स, ये एक कंप्लीट मास्टर वीडियो है जिसमें अंडमान और निकोबार द्वीप समूह से जुड़े प्रत्येक उस क्वेश्चन को लिया गया है जो एग्जाम में पूछे गए हैं और पूछे जाते रहेंगे। हमारी आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए यह क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलते हैं अपनी क्लास की तरफ। आज की इस क्लास का हमारा मुख्य टॉपिक है अंडमान-निकोबार द्वीप समूह। यानी दोस्तों, इस क्लास में अंडमान और निकोबार द्वीप समूह से जुड़े जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं एवं सेलेक्टेड क्वेश्चन हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, उन सभी क्वेश्चनों के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे अंडमान-निकोबार द्वीप समूह की बेसिक जानकारियों के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं राजधानी के बारे में। तो अंडमान-निकोबार द्वीप समूह की जो राजधानी है वो पोर्ट ब्लेयर है। एक बात और ध्यान रखना है, अंडमान-निकोबार द्वीप समूह भारत का यूटी है, एक केंद्र शासित प्रदेश है, यूनियन टेरिटरी है, ये बात याद रखनी है। भारत के तीन यूनियन टेरिटरी ऐसे हैं जिनमें क्या है, विधानसभा है, जिनमें से दिल्ली, पांडिचेरी और श्री वो जम्मू कश्मीर, यानी तीन हमारे यूनियन टेरिटरी ऐसे हैं जिनमें विधानसभा है। बाकी के हमारे जो पांच यूनियन टेरिटरी हैं उनमें विधानसभा नहीं है। यानी वर्तमान में भारत के अंतर्गत टोटल आठ यूनियन टेरिटरी है, यानी आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। उन आठ केंद्र शासित प्रदेशों में से एक है अंडमान-निकोबार द्वीप समूह, जहाँ पे विधानसभा नहीं है। तो विधानसभा नहीं है तो यहाँ पे विधानसभा सीटें भी नहीं होंगी। यहाँ पे मात्र एक लोकसभा सीट है, राज्यसभा सीट भी यहाँ पर जीरो है, एक लोकसभा सीट है। यहाँ के जो प्रशासक हैं यानी लेफ्टिनेंट जनरल हैं वो एडमिरल देवेंद्र कुमार जोशी हैं। ये उनका पिक है, ये एडमिरल देवेंद्र कुमार जोशी हैं जो वर्तमान में अंडमान-निकोबार द्वीप समूह के क्या हैं, लेफ्टिनेंट जनरल हैं। बात करते हैं यहाँ के जिलों की संख्या की, तो यहाँ पे मात्र दो जिले हैं अंडमान-निकोबार द्वीप समूह में। पॉइंट यहाँ तक क्लियर हो गए होंगे मेरे हिसाब से, आपको समझ में भी आ गए। ये बेसिक जानकारियाँ हैं, अच्छे से याद रखना है। बात करते हैं नेक्स्ट अगले पॉइंट्स में। अगले पॉइंट्स में चलने से पहले मैं आपको ये मैप में बता देता हूँ कि हमारे इंडिया का मैप है और इंडिया के मैप में आपको यहाँ पे जो ये हमारा नीचे निचले आसमानी रंग में दिख रहा है ये हिंद महासागर है और हिंद महासागर में स्थित ये बंगाल की खाड़ी है। क्या है? बंगाल की खाड़ी, इसको हम बोलते हैं बंगाल की खाड़ी। और इसी बंगाल की खाड़ी में ये अंडमान-निकोबार द्वीप समूह स्थित है, जो इनका खुले में यहाँ पे हमने आपको बिल्कुल स्पष्ट ये चित्र दे दिया है। अंडमान-निकोबार द्वीप समूह का क्या है, चित्र है, यानी फोटो पिक है एक। और ये यहाँ पे आपको मैप में दिखाया भी गया है कि अंडमान-निकोबार द्वीप समूह है हमारे भारत का, जो बंगाल की खाड़ी में स्थित है। और बंगाल की खाड़ी किस महासागर में है, हिंद महासागर में है। ये पॉइंट याद रखना है। इधर लक्षद्वीप स्थित है, ये बात याद रखनी है आपको। इधर जो हमारे अरब सागर है इसको हम अरेबियन सी बोलते हैं, इसको हम बे ऑफ बंगाल बोलते हैं, यानी बंगाल की खाड़ी बोलते हैं। तो अंडमान-निकोबार द्वीप समूह कहाँ पर स्थित है, बंगाल की खाड़ी में। ठीक है, ये पॉइंट अच्छे से समझ लेना आपको। बात करते हैं नेक्स्ट अगले पॉइंट की कि अंडमान-निकोबार द्वीप समूह को केंद्र शासित प्रदेश कब घोषित किया गया था। ये विशेष रूप से इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये केंद्र शासित प्रदेश कब बना था। तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को अंडमान-निकोबार द्वीप समूह को केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया था।
अगला क्वेश्चन है हमारा, अंडमान-निकोबार द्वीप समूह किस न्यायालय के अधीन कार्य करता है? तो अंडमान-निकोबार द्वीप समूह कोलकाता उच्च न्यायालय के अधीन क्या करता है, कार्य करता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एवं सेलेक्टेड क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है और पूछा जाता है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, अंडमान-निकोबार द्वीप समूह स्थित है, यानी अंडमान निकोबार अभी मैंने बताया कि ये बंगाल की खाड़ी में स्थित है जो हिंद महासागर में पड़ती है। ठीक है, बंगाल की खाड़ी यानी बे ऑफ बंगाल कहाँ है, हिंद महासागर में है, और इसी बंगाल की खाड़ी में अंडमान-निकोबार द्वीप समूह स्थित है। ठीक है, जो हमारे भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश भी है। बात करते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की कि बंगाल की खाड़ी के द्वीप किस पर्वतमाला के ऊपरी भाग हैं, यानी जो ये द्वीप हैं बंगाल की खाड़ी के जो द्वीप, यानी जिनको हम अंडमान-निकोबार द्वीप समूह बोलते हैं, जो एमरोल्ड आकृति में बने हुए हैं, जो ये द्वीप हैं किस पर्वतमाला की श्रेणी के ऊपरी भाग हैं, यानी एक पर्वतमाला की श्रेणी है जिसके कुछ हिस्सा समुद्र में पानी में नीचे दब गया, कुछ भाग जो ऊपर उठ गया उस उनको हम क्या नाम दे दिया, द्वीप दे दिया। तो याद रखना जो ये हमारे अंडमान-निकोबार द्वीप समूह के जो ये द्वीप हैं, ये अराकान योमा एक पर्वत श्रेणी है जो टर्सरी युग से जुड़ी हुई है, और इसी अराकान योमा पर्वत श्रेणी के क्या है, ये ऊपरी भाग है अंडमान-निकोबार द्वीप समूह के द्वीप। ठीक है, पॉइंट क्लियर हो गया। और ये अराकान योमा जो पर्वत श्रेणी है कहाँ पे अवस्थित है, ये म्यांमार में स्थित है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा भी जाता है कि अराकान योमा पर्वत श्रेणी कहाँ पर है, अराकान तो म्यांमार में है, डायरेक्ट ऐसे ही पूछ सकता है अराकान योमा स्थित है म्यांमार में। पॉइंट क्लियर यहाँ तक। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, बंगाल की खाड़ी के द्वीप अवशेष हैं तो निमज्जित उच्च भूमि के, मैंने अभी बताया है कि ये हमारे जो पहाड़ जो पर्वतमाला की श्रेणी है कुछ उसके जो ऊपरी भाग है यानी उच्च भाग है, निमज्जित का मतलब होता है जल में डूबे हुए भाग के कुछ ऊपरी भागों को हम निमज्जित उच्च भूमि के भाग बोलते हैं। तो ये उन्हीं भूमि के उच्च भूमि के क्या हैं, हिस्से हैं हमारे अंडमान-निकोबार द्वीप समूह के द्वीप। पॉइंट क्लियर यहाँ तक। अब मैप में मैं आपको बता देता हूँ आपको कि यहाँ पे ये हमारा इंडिया का मैप है, आप दिख रहा होगा आपको, और ये म्यांमार है। ये जो देश आपको दिख रहा है यहाँ पे ये म्यांमार देश है, और इसी म्यांमार देश में से एक पर्वत श्रृंखला निकल रही है। ये पर्वत श्रृंखला इस प्रकार यहाँ से आ रही है। तो इसके कुछ भाग यहाँ पे समुद्र में डूब जाते हैं, निमज्जित हो जाते हैं। उसके बाद में कुछ भाग ऊपरी हिस्से इस पर्वतमाला श्रेणी के, जो म्यांमार की ये पर्वतमाला श्रेणी है अराकान योमा, उसके कुछ ऊपरी कुछ भाग यहाँ पे ऊपर से समुद्र तल से ऊपरी हिस्से में दिखाई देने लगते हैं, यानी ऊपरी हिस्से में उठे हुए हैं उच्च भूमि उच्च भूभाग हैं। उन उच्च भूभागों को हमने नाम दे दिया अंडमान-निकोबार द्वीप समूह, और जिन पर हमारे किस देश का हिस्सा है, भारत का हिस्सा है, यानी भारत का भाग है अंडमान-निकोबार द्वीप समूह के सभी द्वीप। इसी प्रकार हम कहते हैं कि जो अंडमान-निकोबार द्वीप समूह हमारे भारत का केंद्र शासित प्रदेश है। पॉइंट यहाँ तक क्लियर हो गया। ये आपको मैप दिख ही रहा है, ये जो मैप है आपका ये अंडमान-निकोबार द्वीप समूह का है। Point clear. बात करते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की कि एमरोल्ड आइलैंड यानी मरकत द्वीप के नाम से किसे जाना जाता है। एमरोल्ड का मतलब होता है इस प्रकार की जो आकृति है हमारी, इसी आकृति के कारण इसको अंडमान-निकोबार द्वीप समूह को हम एमरोल्ड आइलैंड यानी मरकत द्वीप भी कहते हैं। तो याद रखना एमरोल्ड आइलैंड या मरकत द्वीप के नाम से अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को जाना जाता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सेलेक्टेड क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है। मैं जितने भी क्वेश्चन आपको सेलेक्टेड बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, वो इंपॉर्टेंट ही हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, यानी ऑलरेडी ये पूछे पूछ लिए गए हैं और भविष्य में भी ये पूछे जाएंगे। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं।
बात करते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की कि किसे, यानी ये जिसे की जगह यहाँ पे किसे है कि किसे वे द्वीप के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? वे द्वीप के नाम से जाना जाता है। तो वे द्वीप के नाम से अंडमान-निकोबार द्वीप समूह को जाना जाता है। एमराल्ड आइलैंड और वे द्वीप यानी मरकत द्वीप, ये तीन उपनाम हैं हमारे अंडमान-निकोबार द्वीप समूह के। तीनों नामों को अच्छे से याद रख लेना है, एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, अंडमान-निकोबार केंद्र शासित प्रदेश में कितने द्वीप समूह हैं? यानी ये द्वीप समूह कितने द्वीप समूह हैं? यहाँ पे दो द्वीप समूह हैं, एक है अंडमान द्वीप समूह और दूसरा है निकोबार द्वीप समूह। यानी पूरा हमारा जो केंद्र शासित प्रदेश है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, इसी वजह से इनको बोलते हैं। यानी अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह, ये दो द्वीप समूह हैं इस द्वीप समूह में टोटल। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं अगले क्वेश्चन की कि निकोबार शब्द मलय भाषा का शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ है। यानी ये भी बात याद रखना कि ये जो अंडमान और निकोबार ये दोनों शब्द हैं किस भाषा के शब्द हैं, तो दोनों के दोनों मलय भाषा के शब्द हैं, यानी मलयालम भाषा के शब्द हैं, हम इस प्रकार भी कह सकते हैं इनको। तो निकोबार शब्द का जो शाब्दिक अर्थ है वो है नग्न लोगों की भूमि। क्या है? नग्न लोगों की भूमि। इधर बात करते हैं अंडमान की, तो जो अंडमान शब्द है ये मलय भाषा के हांदुमन से आया है, यानी मलय भाषा में एक शब्द था हांदुमन, उसी का अपभ्रंश होकर अंडमान बना था। ठीक है, और जो किस हिंदू देवता के नाम का परिवर्तित रूप था ये हांदुमन हनुमान का। ठीक है, याद रखना हनुमान का मलय भाषा में परिवर्तित रूप था हांदुमन, और इसी हांदुमन का अपभ्रंश बना अंडमान, इसको जो वर्तमान में अंडमान के नाम से जाना जाता है। पॉइंट यहाँ तक क्लियर हो गए होंगे। हमारा नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, भारत देश में पहली बार तिरंगा कहाँ फहराया गया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन के बारे में बहुत ही कम लोग जानते भी होंगे। याद रखना, हमारे संपूर्ण भारत की बात करें तो संपूर्ण भारत में सबसे पहली बार तिरंगा पोर्ट ब्लेयर में फहराया गया था, जो अंडमान-निकोबार द्वीप समूह की क्या है, राजधानी है, और नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने इस तिरंगे झंडे को फहराया था 1943 में। अब देखो इसकी बाद इतिहास के बारे में कुछ बता देता हूँ कि जो हमारा अंडमान-निकोबार द्वीप समूह है इसका इतिहास क्या रहा है। तो याद रखना, इतिहास के बारे में आपको समझाने से पहले एक पॉइंट समझ लेना आपको कि इस द्वीप पर सत्रहवीं शताब्दी में, यानी एक बात याद रखना है कि जो हमारा ये द्वीप है अंडमान-निकोबार द्वीप समूह, इस द्वीप पर सत्रहवीं शताब्दी में मराठों द्वारा अधिकार किया गया था, ये बात अच्छे से समझ लेना। इसके बाद अंग्रेजों का शासन हो गया और बाद में दूसरे विश्व युद्ध के दौरान इस पर जापान द्वारा अधिकार कर लिया गया। यानी सत्रहवीं शताब्दी में मराठों के अधीन रहा, फिर जब अंग्रेज आए तो अंग्रेजों ने इस पर अपना अधिकार शासन स्थापित किया और अंग्रेजों के ही शासनकाल में जब दूसरा विश्व युद्ध हुआ था 1942 ईस्वी में, तब जापान ने इस पर अपना अधिकार कर लिया था। और इसी अधिकार के दौरान कुछ समय के लिए ये जो द्वीप था ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस की आज़ाद हिंद फौज के अधीन भी रहा था, ये बात याद रखना। और इसी दौरान जब ये आज़ाद हिंद फौज के अधीन रहा अंडमान-निकोबार द्वीप समूह, तो इसी दौरान सुभाष चंद्र बोस जी ने, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने यहाँ पर अपना तिरंगा झंडा यानी भारत का जो फ्लैग है, राष्ट्रीय फ्लैग है, नेशनल फ्लैग है, उसको यहाँ पर फहराया था। बहुत कम लोगों को ही पता होगा कि देश में कहीं भी पहली बार पोर्ट ब्लेयर में ही तिरंगा फहराया गया था। ये पॉइंट मैंने अभी बता भी दिया है आपको।
यहाँ नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने 30 दिसंबर 1943 को यूनियन जैक, या जो जापान का जो झंडा होता है, राष्ट्रीय झंडा, उसको यूनियन जैक बोलते हैं, उस झंडे को उतार कर यहाँ पर क्या फहराया था, तिरंगा झंडा फहराया था। ये पॉइंट क्लियर अच्छे से समझ लेना, इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। इसलिए अंडमान निकोबार प्रशासन की तरफ से 30 दिसंबर को हर साल एक भव्य कार्यक्रम बनाने की शुरुआत भी की गई थी। यानी अंडमान निकोबार द्वीप समूह में 30 दिसंबर को हर साल एक भव्य कार्यक्रम आयोजित किया जाता है। 1945 में ब्रिटिश सरकार द्वारा इस पर फिर से शासन हुआ और 1947 में ब्रिटिश सरकार से मुक्ति के बाद में भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश बना था अंडमान निकोबार द्वीप समूह। ये थे अंडमान निकोबार द्वीप समूह का कुछ इतिहास। विशेषली हमने इसमें इंपॉर्टेंट फैक्ट्स डाल दिए हैं। सभी इतिहास जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है कि ये इसका प्राचीन इतिहास का रहा क्या रहा है अंडमान निकोबार द्वीप समूह का, तो मैंने आपको बता दिया है कि कहाँ से स्टार्ट करना है हमें। टर्सरी युग की पर्वतमाला अराकान योमा से स्टार्ट करना है। अराकान योमा के ही उच्च निमज्जित उच्च भूमि के जो भाग थे उनको अंडमान निकोबार द्वीप समूह कहा गया। और इन द्वीप समूह पे किस प्रकार इतिहास में शासन किया गया, मराठों का, अंग्रेजों का, जापानियों का, आज़ाद हिंद फौज का और वर्तमान में भारत का, उन सभी क्रम को आपको याद रखना है। बात करते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन से चल, की तरफ चलने से पहले मैं आपको पूरा मैप समझा देता हूँ। ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह है और इस अंडमान निकोबार द्वीप समूह के मैप के बारे में अगर मैं आपको बताऊँ तो देखो, ये जो ऊपरी हिस्सा दिख रहा है आपको, इस हिस्से को हम बोलते हैं अंडमान द्वीप समूह। यानी मैंने अभी बताया था कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में टोटल दो द्वीप समूह हैं, जिनको दो द्वीप समूह बांटा गया, एक और ये है हमारा निकोबार द्वीप समूह। यानी एक तो हो गया अंडमान निकोबार द्वीप द्वीप समूह। अब देखते हैं, इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं हम अपने मैप को। यानी ऊपरी जो हिस्सा है हमारा, इस हिस्से को हम बोलते हैं अंडमान द्वीप समूह। पॉइंट क्लियर। और इस अंडमान द्वीप समूह को भी चार भागों में बांटा गया है। उत्तरी अंडमान, जो इसको नॉर्थ अंडमान बोलते हैं, एक मिडिल अंडमान है, मध्य अंडमान, एक दक्षिणी अंडमान है और एक लास्ट का हिस्सा है लिटिल अंडमान। यानी इस पूरे अंडमान द्वीप समूह को हम कह सकते हैं चार हिस्सों में बांटते हैं अंडमान को। ठीक है, पॉइंट क्लियर हो गए यहाँ तक। उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, दक्षिणी अंडमान और लघु या छोटा अंडमान, चार हिस्सों में हमारा अंडमान द्वीप समूह बटा हुआ है। ये पॉइंट यहाँ से पहले समझना है। उसके बाद में जो दूसरा पॉइंट समझना है आपको कि जो हमारा निकोबार द्वीप समूह है, इस निकोबार द्वीप समूह को भी हमने तीन हिस्सों में बांटा हुआ बांटा गया है। कितने हिस्सों में? एक को बोलते हैं हम कार निकोबार और दूसरे को बोलते हैं हम लिटिल निकोबार जो हमारा है, और तीसरे को बोलते हैं हम ग्रेट निकोबार। क्या बोलते हैं? ग्रेट निकोबार, यानी महान निकोबार। यानी पहला हिस्सा हो गया कार निकोबार, दूसरा हिस्सा हो गया लघु निकोबार यानी छोटा निकोबार या लिटिल निकोबार, और लास्ट का जो अंतिम हिस्सा होता है जिसको हम बोलते हैं बृहत या बड़ा या ग्रेट निकोबार बोलते हैं। इस प्रकार हमने जो हमारा ये पूरा आपको दिख रहा है अंडमान द्वीप समूह, अंडमान निकोबार द्वीप समूह को दो हिस्सों में बांटा गया, दो द्वीप समूहों में, दोनों द्वीप समूह कंप्लीट हो गए होंगे, यहाँ से आपको समझ में आ भी गया होगा। जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह की जो राजधानी है उस राजधानी के बारे में बात करें तो वो राजधानी हमारी ये साउथ अंडमान में है, आपकी दक्षिणी अंडमान में स्थित है, यहाँ पे पोर्ट ब्लेयर स्थित है, ये भी आपको याद रखना है। और हमारे जो दोनों के दोनों जो द्वीप समूह है अंडमान निकोबार द्वीप समूह, तो एक चैनल है टेन डिग्री चैनल, दस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा है, यहाँ से होकर गुजरती है। और ये दस डिग्री जो चैनल है यानी दस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा है, यह अक्षांश रेखा अंडमान द्वीप समूह को और निकोबार द्वीप समूह क्या करती है, अलग करती है। कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है कि कौन सी अक्षांश रेखा अंडमान को निकोबार से अलग करती है, तो दस डिग्री अक्षांश रेखा उत्तरी अक्षांश रेखा अंडमान को निकोबार से अलग करती है। कई बार ये भी पूछा गया कि दस डिग्री चैनल अलग करता है तो लघु अंडमान को और कार निकोबार को, किसको, लघु अंडमान को और कार निकोबार को, या फिर ऐसे भी दे सकता है कि अंडमान को और निकोबार को अलग करता है। पॉइंट क्लियर हो गए होंगे यहाँ तक। बात करते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की कि अंडमान द्वीप समूह को कितने हिस्सों में बांटा गया है। अभी मैंने बताया है कि अंडमान को जो द्वीप समूह है हमारा उसको चार हिस्सों में बांटा गया है, उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, दक्षिणी अंडमान और लघु या छोटा अंडमान। इंग्लिश में इनके नाम याद रख लेना, उत्तरी अंडमान यानी north Andaman, middle Andaman, south Andaman या लिटिल अंडमान। पॉइंट क्लियर हो गए होंगे यहाँ तक। बात करते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की कि निकोबार द्वीप समूह को कितने भागों में बांटा गया है, तो निकोबार द्वीप समूह को तीन भागों में बांटा गया है। पहला है कार निकोबार, दूसरा है लघु निकोबार, तीसरा है बृहत या महान निकोबार, ठीक है, जिसको हम ग्रेट निकोबार भी कहते हैं। पॉइंट क्लियर। बात करते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में कि अंडमान निकोबार केंद्र शासित प्रदेश में द्वीपों व टापुओं की संख्या कितनी है। हमारा जो यानी अंडमान द्वीप और ये निकोबार द्वीप समूह, यानी इन दोनों द्वीप समूहों में टोटल द्वीपों की संख्या है पाँच सौ बहत्तर। और इन टोटल द्वीपों द्वीपों और टापुओं की, यानी ये भी याद रखना कि द्वीपों द्वीपों की नहीं, टापुओं की, द्वीपों और टापुओं दोनों को मिलाकर जो कुल संख्या बनती है वो पाँच सौ बहत्तर बनती है। और इन पाँच सौ बहत्तर द्वीपों और टापुओं में अड़तीसों पर ही लोगों का निवास है, यहाँ पे जनसंख्या पाई जाती है। बाकी के जितने भी द्वीप समूह हैं, द्वीप हैं, द्वीप व टापू वो सभी क्या हैं, निर्जन हैं, ये भी याद रखना है, ठीक है। और जो अंडमान द्वीप समूह हमारा जो अंडमान द्वीप समूह है इसमें द्वीपों व टापुओं की संख्या पाँच सौ पचास है, जबकि निकोबार जो द्वीप समूह है इसमें द्वीपों व टापुओं की संख्या बाईस है। अगर बात करें हम केवल द्वीपों द्वीपों की टापुओं को हटा दें तो पूरे अंडमान निकोबार द्वीप समूह में द्वीपों की संख्या है कितनी, दो सौ बाईस, और द्वीपों और टापुओं की संख्या कितनी है, पाँच सौ बहत्तर। ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझना है, इनको रिवीजन भी करना है कि किसमें क्या-क्या अंतर है, यानी बात आपको अच्छे से समझ में आ भी गई होगी, ये बात याद रखना है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, अंडमान द्वीप समूह का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? जो हमारा अंडमान द्वीप समूह है इसका सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो मध्य अंडमान, यानी मैंने बताए थे आपको उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, लघु अंडमान और हमारा सॉरी दक्षिणी अंडमान, ठीक है। ये चार हमारे क्या थे, अंडमान द्वीप समूह के हिस्से हैं। और इन अंडमान द्वीप समूह के हिस्से हैं, इन हिस्सों में अगर बात की जाए इन चारों में सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो मध्य अंडमान है। कौन सा है? मध्य अंडमान है। पॉइंट क्लियर हो गए होंगे यहाँ तक। बात करते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की कि भारत का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है। तो भारत का अगर पूछा जाए इंडिया का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, तो इंडिया का सबसे बड़ा द्वीप है मध्य अंडमान, जिसका क्षेत्रफल 1536 वर्ग किलोमीटर है। दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है भारत का उत्तरी अंडमान, जिसका क्षेत्रफल तेरह सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर है। और तीसरा सबसे बड़ा जो द्वीप है भारत का वो है दक्षिणी अंडमान, जिसका क्षेत्रफल बारह सौ ग्यारह वर्ग किलोमीटर है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं, याद रखना है कि भारत का सबसे बड़ा आई आइलैंड कौन सा है या भारत का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है। तो आपको बता देना कि भारत का सबसे बड़ा द्वीप मध्य अंडमान है, यानी मिडिल अंडमान है, जिसका क्षेत्रफल भी याद रखना है पंद्रह सौ छत्तीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है। पॉइंट क्लियर है यहाँ तक। अब बात करते हैं कि अंडमान द्वीप समूह का सबसे छोटा द्वीप कौन सा है, यानी सबसे बड़ा द्वीप तो अंडमान द्वीप समूह का कौन सा हो गया? मध्य अंडमान, और सबसे छोटा द्वीप है रॉस द्वीप। कौन सा है? रॉस द्वीप। ये बात याद रखनी है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि रॉस द्वीप को वर्तमान में किस नाम से जानते हैं? तो रॉस द्वीप को वर्तमान में नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप के नाम से जानते हैं। एग्जाम में पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, निकोबार द्वीप समूह का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो निकोबार द्वीप समूह का सबसे बड़ा द्वीप है ग्रेट निकोबार, जो बिल्कुल अंतिम छोर पर स्थित है, जिसका क्षेत्रफल है आठ सौ बासठ वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, निकोबार द्वीप समूह का सबसे छोटा द्वीप कौन सा है? सबसे छोटा द्वीप, तो सबसे छोटा द्वीप है पिलोमिलो द्वीप। पॉइंट क्लियर। तो याद रखना सबसे छोटा द्वीप निकोबार द्वीप समूह का पिलोमिलो है, ये याद रखना है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन बात करते हैं हमारे कि अंडमान द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर कौन सा है। अब आते हैं हम सर्वोच्च शिखरों पर। जो हमारा अंडमान निकोबार द्वीप समूह है इसका सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो सर्वोच्च शिखर की तरफ बात करें हम तो सर्वोच्च शिखर है इसका सैडल पीक। कौन सा है हमारा? सैडल पीक, जिसको हम पल्याण शिखर के नाम से भी जानते हैं, जो 732 मीटर ऊंची ये पर्वत चोटी है। याद रखना इसकी ऊंचाई भी कितनी है सैडल पीक की, 732 मीटर है। और ये अंडमान द्वीप समूह की क्या है? सर्वोच्च पर्वत श्रेणी है, यानी सर्वोच्च सर्वोच्च चोटी है, ये बात याद रखनी है। तो सैडल पीक जो पर्वत चोटी है ये किस हिस्से में स्थित है अंडमान द्वीप समूह के? तो उत्तरी अंडमान में सैडल पीक पर्वत चोटी स्थित है। कई बार एग्जाम में पूछी जाती है इस प्रकार। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर यानी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है निकोबार द्वीप समूह की? तो निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची जो चोटी है वो है माउंट थुलियर, जिसकी ऊंचाई है कितनी? 642 मीटर। मैंने ये बात याद रखना कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बारे में बात कर रहे हैं और ये 10 डिग्री चैनल है, इसके माध्यम से ये अंडमान द्वीप समूह अलग है और ये निकोबार द्वीप समूह नीचे है। तो इस अंडमान द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सी हो गई? सैडल पीक। और इस निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सी हो गई? माउंट थुलियर। ये बात याद रखना है।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा कि माउंट थुलियर पर्वत चोटी अवस्थित है। तो माउंट थुलियर जो पर्वत चोटी है वो कहाँ पर अवस्थित है? बृहत या महान निकोबार में, यानी ग्रेट निकोबार में माउंट थुलियर पर्वत चोटी स्थित है। नेक्स्ट अन्य पर्वत चोटियों के बारे में भी देख लीजिए। इसके अलावा माउंट डियोबली पर्वत चोटी और माउंट कोयो पर्वत चोटी भी अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित हैं। किन किन हिस्सों में है? तो माउंट डियोबली जो पर्वत चोटी है वो मध्य अंडमान द्वीप में है, ये 515 मीटर की इसकी हाइट है, ऊंचाई है। और जो माउंट कोयो पर्वत चोटी है दक्षिणी अंडमान द्वीप में स्थित है, इसकी 400 मीटर की 460 मीटर क्या है, ऊंचाई है। पॉइंट क्लियर है यहाँ तक। बात करते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की। तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको यहाँ पे इन चोटियों के बारे में डिवाइडेशन बता देता हूँ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अंडमान निकोबार सॉरी अंडमान द्वीप समूह की, यानी जो ऊपरी हिस्सा है। तो मैंने अभी आपको बताया था कि जो अंडमान हमारा द्वीप है, द्वीप समूह है, अंडमान द्वीप समूह, तो अंडमान द्वीप समूह समूह को हमने कितने हिस्सों में बांटा? चार में। ऊपरी हिस्सा को हम क्या कहते हैं? नॉर्थ अंडमान। दूसरे हिस्से को हम बोलते हैं मिडिल अंडमान, तीसरे हिस्से को बोलते हैं हम साउथ अंडमान, ठीक है, और जो लास्ट का हिस्सा है हमारा उसको बोलते हैं हम लिटिल अंडमान। ये चार हिस्से हो गए हमारे, यानी ये चारों चारों हिस्से हैं। पॉइंट क्लियर हो गया होगा। अब देखो जो साउथ अंडमान है, ये दक्षिणी अंडमान है और ये लिटिल अंडमान है, इसके बीच में भी एक जो ये गैप दिख रहा है, इस गैप को हम बोलते हैं डंकन पास। क्या बोलते हैं? डंकन पास। समझ लेना, यहाँ से आगे चल के क्वेश्चन आएंगे, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे। अब मैं एक एक क्वेश्चन को यहाँ पे बता रहा हूँ। जो ये सैडल पीक चोटी है, जो अंडमान द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी है, वो नॉर्थ अंडमान में है, यानी उत्तरी अंडमान में स्थित है, ठीक है। ये माउंट डियोबली चोटी है जो ये मध्य अंडमान में स्थित है, ठीक है। और ये माउंट कोयोब चोटी है, ये रही देखो, ये माउंट कोयोब चोटी है और इस जगह पे माउंट डियोबली चोटी है और इस जगह पे सैडल पीक चोटी स्थित है, ठीक है। जो माउंट डियोबली चोटी है तो वो किसमें हो गई? मिडिल अंडमान में। और ये माउंट कोयोब चोटी है ये किसमें हो गई? साउथ अंडमान में, यानी उत्तरी अंडमान में स्थित हो गई। और यहाँ पे ये एक द्वीप, ये द्वीप दिख रहा है, ये छोटा सा ये द्वीप दिख रहा है, इसको बोलते हैं हम नील द्वीप, जिसको हम वर्तमान में शहीद द्वीप के नाम से भी जानते हैं। और ये जो द्वीप आपको इस जगह पे दिख रहा है इसको बोलते हैं हम स्वराज्य द्वीप, जिसका पुराना नाम हेवलॉक द्वीप था, ठीक है। और इधर इससे जो पोर्ट ब्लेयर राजधानी दिख रही है आपको, ये पोर्ट ब्लेयर हमारी राजधानी है। और इस राजधानी के बगल में भी यहाँ पे एक द्वीप है, उस द्वीप को हम बोलते हैं रॉस द्वीप, जिसका वर्तमान नाम क्या है रॉस द्वीप का? नेताजी सुभाष चंद्र बोस आइलैंड है, ये बात याद रखनी है। अब एक और चीज़ याद रखना, डंकन पास ये हो गया हमारा। अब इस अंडमान निकोबार जो हमारा अंडमान द्वीप समूह है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह के ऊपर भी एक चैनल है जिसको हम कोको चैनल बोलते हैं या कोको स्ट्रेट बोलते हैं। ये चैनल क्या करता है, म्यांमार को, म्यांमार और जो हमारा अंडमान द्वीप समूह इन दोनों के बीच में स्थित है। यानी ऊपर क्या है, म्यांमार है, मैंने बताया ये पर्वत श्रेणी म्यांमार से आ रही है, तो यहाँ पे एक कोको चैनल है और ये म्यांमार को और किसको अलग करता है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बीच में म्यांमार को अंडमान निकोबार द्वीप समूह से क्या करता है, अलग करता है। कौन सा चैनल? कोको चैनल। इस कोको चैनल पर जो अधिकार है, ये कोको चैनल म्यांमार में पड़ता है, ये बात याद रखनी है। यानी ये क्षेत्र है, कोको चैनल तक का अधिकार है, यहाँ तक किसका है, म्यांमार का है इस जल पर, ठीक है। ये पॉइंट क्लियर हो गए होंगे।
अब जो हमारा ये अंडमान द्वीप समूह है, इस अंडमान द्वीप समूह के उत्तर पूर्वी हिस्से में, यानी इस हिस्से पे ये रहा, यहाँ पे ये एक द्वीप है जिसका नाम है नारकोंडम द्वीप। क्या नाम है? नारकोंडम द्वीप। यहाँ पे दो सुसुप्त ज्वालामुखी हैं, ठीक है। और हमारा जो ये बाकी का जो ये दिख रहा है आपको एक द्वीप और बताएं इसके बारे में, बैरन द्वीप, ये रहा। ये एशिया का जागृत, एकमात्र जागृत ज्वालामुखी है, भारत का एकमात्र जागृत ज्वालामुखी है इस बैरन द्वीप पर, ठीक है। और ये बैरन द्वीप भी आप समझ गए होंगे किसमें पड़ता है, मिडिल अंडमान में पड़ता है। पॉइंट यहाँ तक क्लियर हो गए, सारी चीज़ें मैंने आपको समझा दी हैं। तो ये हमारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं किसके, अंडमान द्वीप समूह के बारे में। अब बात करता हूँ मैं निकोबार द्वीप समूह के बारे में। यह है हमारा निकोबार द्वीप समूह, ठीक है, निचला हिस्सा है अंडमान निकोबार द्वीप समूह का। तो इस जो हमारा ये निकोबार द्वीप समूह है, इस निकोबार द्वीप समूह के बारे में बात करूं तो आपको समझना क्या है कि इस निकोबार द्वीप समूह को हमने तीन हिस्सों में बांटा। एक को बोलते हैं हम कार निकोबार, दूसरे को बोलते हैं हम लिटिल निकोबार और तीसरे को बोलते हैं हम ग्रेट निकोबार। ये जो पूरा पूरा हिस्सा दिख रहा है ये कार निकोबार का है। किसका है? कार निकोबार का है, ये बात याद रखनी है। और जो ये बीच में इतना सा हिस्सा दिख रहा है, ये वाला हिस्सा, ये हमारा लिटिल निकोबार है। और ये लास्ट में जो सबसे बड़ा हिस्सा, क्षेत्रफल की दृष्टि सबसे बड़ा जो हिस्सा नज़र आ रहा है, इसको हम ग्रेट निकोबार बोलते हैं, बृहत निकोबार बोलते हैं, बड़ा निकोबार बोलते हैं। और इसको बोलते हैं हम छोटा निकोबार, लघु निकोबार, और इसको बोलते हैं कार निकोबार, ठीक है। पॉइंट क्लियर हो गए होंगे यहाँ तक, आपकी समझ में भी आ गई होंगी ये सारी चीज़ें। अब जो इसी ग्रेट निकोबार है, यहाँ पे माउंट थुलियर चोटी स्थित है। इसमें क्या है? माउंट थुलियर है। और इस ग्रेट निकोबार को भी, ग्रेट निकोबार को क्या किया गया है? बायोस्फीयर रिजर्व क्षेत्र भी है, यहाँ पे एक जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र भी है इस ग्रेट निकोबार में, यानी बड़े बृहत निकोबार में। Point clear. एक सेम्बेरो चैनल है, इस चैनल के माध्यम से लघु निकोबार को कार निकोबार से क्या किया गया है? अलग किया गया है, ये बात याद रखनी है। और इसी कार निकोबार में एक द्वीप है, नॉन कोरी द्वीप। ये वाला जो द्वीप है इसको नॉन कोरी द्वीप बोलते हैं, ये यहाँ का बहुत फेमस द्वीप है। इसके अलावा यहाँ पे कटचल द्वीप, कोमरोटा द्वीप और कॉरबल द्वीप भी यहाँ पर स्थित है, कॉर्बो द्वीप, ठीक है। ये अन्य द्वीप हैं निकोबार द्वीप समूह के। पॉइंट यहाँ तक क्लियर हो गए, आपको समझ में आ भी गया होगा अच्छे से। अब बात करते हैं नेक्स्ट अगले पॉइंट की, अगले क्वेश्चन की, कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी स्थित है। अभी मैंने बताया था, तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह की जो राजधानी पोर्ट ब्लेयर, वो कहाँ पर स्थित है? दक्षिणी अंडमान में स्थित है। Point clear. नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रसिद्ध सेलुलर जेल कहाँ अवस्थित है जिसकी दीवारों पर स्वतंत्रता सेनानी विनायक दामोदर सावरकर ने, यानी बीडी सावरकर ने भारत का इतिहास लिखा था। तो याद रखना ये दक्षिणी अंडमान में है सेलुलर जेल, और किस स्थान पर है? पोर्ट ब्लेयर में। यानी पोर्ट ब्लेयर कहाँ स्थित है? दक्षिणी अंडमान द्वीप पर। और इसी पोर्ट ब्लेयर में एक जेल है जिसका नाम है सेलुलर जेल, और जिसको हम अपने स्वतंत्रता काल में काला पानी के नाम से भी जानते थे। ये बात याद रखना है, पॉइंट अच्छे से समझना, ठीक है।
तो इसी यानी दक्षिणी अंडमान द्वीप पर पोर्ट ब्लेयर में सेलुलर जेल स्थित है। और ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम पूछा गया है कि विनायक दामोदर सावरकर ने किस जेल की दीवारों पर भारत का इतिहास लिखा था, तो सेलुलर जेल की दीवारों पर लिखा था। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता काल में किस जेल को काला पानी कहा जाता था? आपने काला पानी की सज़ा के बारे में सुना होगा, उसी काला पानी की सज़ा सेलुलर जेल को बोलते थे, जिसको सेलुलर जेल में डाला जाता था उसको काली पानी की सज़ा दी जाती थी, यानी सेलुलर जेल को अपने स्वतंत्रता काल में काला पानी बोला जाता था, याद रखना है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए, ये आपको सेलुलर जेल है जो पोर्ट ब्लेयर में स्थित है, दक्षिणी अंडमान के पोर्ट ब्लेयर में, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सी अक्षांश रेखा अंडमान को निकोबार से अलग करती है? तो मैंने अभी बताया था दस डिग्री अक्षांश रेखा, जिसको हम दस डिग्री चैनल भी बोलते हैं, ये अंडमान को निकोबार से अलग करती है। और अंडमान के किस हिस्से को करती है? लघु अंडमान को। और निकोबार के किस हिस्से को करती है? कार निकोबार, यानी लघु अंडमान और कार निकोबार के बीच में ये दस डिग्री चैनल स्थित है। तो कौन सी अक्षांश रेखा लघु अंडमान को कार निकोबार से अलग करती है? दस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा, और जिसको हम दस डिग्री चैनल भी कहते हैं। इसके बारे में फैक्ट्स देख लीजिए कि दस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा के उत्तर में स्थित द्वीपों को हम क्या कहते हैं? अंडमान द्वीप समूह कहते हैं। जबकि दस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा के दक्षिण में स्थित द्वीपों को द्वीप निकोबार, यानी क्या कहते हैं हम? निकोबार द्वीप समूह कहते हैं। पॉइंट क्लियर, ये समझ में आ गया होगा। ये हमारा टेन डिग्री चैनल हो गया। ये दस डिग्री चैनल किसको अलग करता है? लिटिल अंडमान को और कार निकोबार को अलग करता है। यहाँ हम कह सकते हैं अंडमान को निकोबार से अलग करता है। और इस दस डिग्री चैनल के ये उत्तर में स्थित द्वीप समूह को क्या कहते हैं? अंडमान द्वीप समूह। और दक्षिण में स्थित द्वीपों को क्या कहते हैं? निकोबार द्वीप समूह कहते हैं। Point clear. ये नारकोंडम द्वीप है, ये बैरन द्वीप है, यहाँ पे इनके बारे में भी हम बात करेंगे अभी। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए, अंडमान द्वीप समूह का सबसे उत्तरी द्वीप है, यानी जो हमारा अंडमान द्वीप समूह उसका सबसे ऊपरी द्वीप, यानी जो कोको स्ट्रेट के बिल्कुल पास में है, उसका नाम है लैंडफॉल द्वीप, ठीक है। अगला द्वीप है हमारा कोको द्वीप समूह, यानी कोको स्ट्रेट अवस्थित है, तो उत्तरी अंडमान और म्यांमार के बीच में स्थित है, अभी मैंने बताया है इसके बारे में। कोको द्वीप अवस्थित है, वैसे म्यांमार में पड़ता है, और ये जो कोको द्वीप है ये उत्तरी अंडमान को म्यांमार से क्या करता है? अलग करता है। Point clear. नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए कि किस द्वीप पर चीन ने अपना इलेक्ट्रॉनिक निगरानी तंत्र लगाया हुआ है? तो चीन ने अपना इलेक्ट्रॉनिक निगरानी तंत्र कोको द्वीप पर लगाया हुआ है। Point clear. नेक्स्ट अगला है नारकोंडम द्वीप, यानी ज्वालामुखी द्वीप अवस्थित है। नारकोंडम द्वीप है, ये कैसा द्वीप है? ज्वालामुखी द्वीप है। और ये नारकोंडम द्वीप कहाँ पे स्थित है? तो उत्तरी अंडमान के उत्तर पूर्वी भाग में नारकोंडम द्वीप अवस्थित है। मैंने अभी आपको मैप में बता भी दिया है। अगला, किस द्वीप पर दो सुसुप्त ज्वालामुखी हैं? तो नारकोंडम द्वीप पर क्या है? दो सुसुप्त ज्वालामुखी हैं, ये बात याद रखनी है।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, भारत का एकमात्र जागृत या सक्रिय ज्वालामुखी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा भी गया है। तो भारत का एकमात्र जागृत या सक्रिय ज्वालामुखी है बैरन द्वीप, ठीक है, कौन सा है? बैरन द्वीप पर है ये ज्वालामुखी। और इसी द्वीप, जो ये द्वीप है बैरन द्वीप, इसका उद्गम यानी इसका निर्माण ही ज्वालामुखी उद्गार से हुआ है, ये बात याद रखना है। और ये बैरन द्वीप कहाँ पे स्थित है? मध्य अंडमान में है, ये भी मैंने मैप में आपको समझाया भी है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा कि दक्षिण एशिया का एकमात्र यानी पूरी दक्षिण एशिया उसका एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है बैरन द्वीप, पॉइंट क्लियर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए कि भारत के किस द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी विस्फोट से हुआ? तो बैरन द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी विस्फोट से हुआ था। और बैरन द्वीप पर सर्वप्रथम ज्वालामुखी विस्फोट या उद्गार कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तासी ईस्वी में। और अभी मैंने बताया था डंकन पास के बारे में, तो डंकन पास किसके बीच अवस्थित है? तो दक्षिणी अंडमान व छोटा अंडमान के बीच में डंकन पास अवस्थित है। Point clear. ये नारकोंडम द्वीप है और ये हमारा दिख रहा होगा आपको बैरन द्वीप है, जो यहाँ पे ज्वालामुखी आपको दिख रहा है, एशिया का एकमात्र या भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है, जागृत ज्वालामुखी है बैरन द्वीप। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए कि भारत का दक्षिणतम बिंदु कहा जाता है। भारत का दक्षिणी छोर या दक्षिणतम बिंदु किसे कहते हैं? इंदिरा पॉइंट को कहते हैं। और जो ये इंदिरा पॉइंट है ये कहाँ स्थित है? बृहत या ग्रेट, ग्रेट निकोबार में। मैंने आपको बताया था लास्ट लास्ट में निकोबार है, ग्रेट निकोबार, इस जगह पे इंदिरा पॉइंट स्थित है, जिसको हम भारत का दक्षिणी छोर भी कहते हैं। ग्रेट निकोबार में आता है ये, ठीक है, बृहत निकोबार में। अगला है पिग्मिलियन पॉइंट, पार्सन पॉइंट या ला ही चिंग के नाम से किसे जाना जाता है? तो याद रखना इंदिरा पॉइंट के पहले पुराने प्राचीन नाम है, इसको पहले इंदिरा पॉइंट को पिग्मिलियन पॉइंट के नाम से जानते थे, पार्सन पॉइंट के नाम से या ला ही चिंग के नाम से जानते थे। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए कि इंदिरा पॉइंट किस अक्षांश रेखा पर स्थित है? तो छः डिग्री फोर उत्तरी अक्षांश पर हमारा इंदिरा पॉइंट स्थित है। ये एग्जाम में पूछा जाता है, कई बार आया भी है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये भी क्वेश्चन आया हुआ हो एग्जाम में कि इंदिरा पॉइंट भूमध्य रेखा से कितनी दूरी पर स्थित है? तो इंदिरा पॉइंट भूमध्य रेखा से आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर दूर है। कितना? आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर दूर है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है नॉन कोरी महत्वपूर्ण द्वीप है, तो निकोबार द्वीप समूह का मैंने अभी आपको मैप में बताया था नॉन कोरी द्वीप के बारे में। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, अगले क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं इंदिरा पॉइंट के बारे में और मैप में आपको बता देता हूँ कि ये हमारा आपका दिख रहा है मैप, और इस मैप में आपको बिल्कुल निचले हिस्से पर, यानी बिल्कुल निचले हिस्से पर, इस हिस्से पर आपको इंदिरा पॉइंट दिख रहा है ग्रेट निकोबार के बिल्कुल नीचे। ये इंदिरा पॉइंट है, ये पानी समुद्र में है और ये हमारा क्या है, ग्रेट निकोबार है, ये दिख रहा है। और इसकी ग्रेट निकोबार के बिल्कुल इस छोर पर एक छोटा सा द्वीप है, इस द्वीप को हम हल्का सा यहाँ पे एक पॉइंट बना हुआ है, इसको हम इंदिरा पॉइंट बोलते हैं, ठीक है। और ये ग्रेट निकोबार ये वाला हिस्सा है, इसके जस्ट नीचे है। और इस जो ये इंदिरा हमारी ये इंदिरा पॉइंट है, ये भूमध्य रेखा से कितनी दूर है, आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर दूरी पर स्थित है, ठीक है। ये इंदिरा पॉइंट है ग्रेट चैनल के नीचे, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा कि अंडमान-निकोबार द्वीप समूह का दक्षिणतम द्वीप कौन सा है? तो अंडमान-निकोबार द्वीप समूह का जो दक्षिणतम द्वीप है, लास्ट का अंतिम द्वीप कौन सा है? ग्रेट निकोबार या बृहत निकोबार या महान निकोबार या बड़ा निकोबार। ये इसके अन्य नाम हैं। इसको बृहत माने बड़ा होता है, महान माने भी बड़ा होता है, ग्रेट माने भी बड़ा होता है। इसके अन्य नाम यानी कई जगह ग्रेट मिलेगा, कई जगह बृहत मिलेगा, कई जगह महान, कई जगह बड़ा, बात एक ही है, ठीक है, ये बात याद रखना है आपको। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2018 में अंडमान द्वीप समूह के तीन द्वीपों का नाम बदल दिया गया जो है, तो तीन द्वीप थे जिनका नाम बदला गया था, हैवलॉक द्वीप, रॉस द्वीप और नील द्वीप। इन तीनों द्वीपों को वर्ष 2018 में इनका नाम बदलकर एक नया नाम दिया गया। वो नए नाम कौन से थे? तो हैवलॉक द्वीप को नया नाम दिया गया था स्वराज्य द्वीप, यानी हैवलॉक द्वीप, हैवलॉक द्वीप को क्या कहा गया? स्वराज्य द्वीप। रॉस द्वीप को क्या कहा गया? नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप के नाम से जाना जाता है वर्तमान में। और नील द्वीप को वर्तमान किस नाम से जानते हैं? शहीद द्वीप के नाम से जानते हैं। पॉइंट क्लियर यहाँ तक। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए कि अंडमान स्थित रिची आर्कीपेलागो द्वीप समूह का सबसे बड़ा द्वीप है स्वराज्य द्वीप, ठीक है। सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? स्वराज्य द्वीप, ठीक है। ये बात याद रखना है कि अंडमान में जो स्थित है रिची एक द्वीप समूह है, रिची द्वीप समूह, इसका पूरा नाम है रिची आर्कीपेलागो। इस पूरे द्वीप समूह का जो सबसे बड़ा द्वीप है वो है स्वराज्य द्वीप, ठीक है। Point clear. नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, भारत के गवर्नर जनरल थे लॉर्ड मेयो, इनकी हत्या करने वाले शेर अली को किस द्वीप पर फांसी दी गई थी? तो याद रखना वाइपर द्वीप पे फांसी दी गई थी। ये पोर्ट ब्लेयर के पास में स्थित है ये द्वीप, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तो ये हो जाता है कि भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड मेयो की हत्या किसने की थी? शेर अली ने की थी। और शेर अली को फांसी कहाँ पर दी गई थी? वाइपर द्वीप पर, जो पोर्ट ब्लेयर के पास अवस्थित है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, अंडमान की एकमात्र नदी कुलपोंग नदी कहाँ पे बहती है? तो अंडमान की एकमात्र नदी है कुलपोंग, और ये कहाँ पे बहती है? डिगलीपुर में बहती है, जो उत्तरी अंडमान द्वीप में पड़ता है डिगलीपुर, ठीक है। पॉइंट क्लियर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा कि महात्मा गांधी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा भी गया है, तो ये कहाँ पे है महात्मा गांधी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान? तो अंडमान द्वीप में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, माउंट हैरियट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? तो माउंट हैरियट राष्ट्रीय उद्यान अंडमान द्वीप समूह में। महात्मा गांधी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान, माउंट हैरियट राष्ट्रीय उद्यान, ये दोनों उद्यान इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं और दोनों दोनों अंडमान द्वीप समूह में है, ठीक है। नेक्स्ट अगला है गैलेथिया राष्ट्रीय उद्यान और कैंपबेल बे राष्ट्रीय उद्यान, ये दोनों दोनों ग्रेट निकोबार में है, ठीक है। जो ग्रेट निकोबार सबसे बड़ा द्वीप है निकोबार द्वीप समूह का, ठीक है, एक बात याद रखनी है। गैलेथिया कैंपबेल बे राष्ट्रीय उद्यान दोनों इंपॉर्टेंट है। यानी इस प्रकार हमने यहाँ पे टोटल चार उद्यानों के बारे में बताया है, चारों चारों एग्जाम में इंपॉर्टेंट है। वैसे यहाँ पे लगभग नाइनटीन नाइन्टी से ऊपर यानी नब्बे से ऊपर राष्ट्रीय उद्यान है पूरे अंडमान-निकोबार द्वीप समूह में, ये बात भी याद रखनी है आपको।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा कि कौन सा द्वीप ओंग या ओंज जनजाति के अधिवास हेतु प्रसिद्ध है? तो याद रखना छोटा अंडमान द्वीप है, इस द्वीप पर ओंग या ओंज जनजाति निवास करती है और इसी जनजाति हेतु ये द्वीप ज़्यादा प्रसिद्ध है। अगला है अंडमान निकोबार द्वीप समूह के कौन से द्वीपों पर जारवा जनजाति रहती है जो नग्न अवस्था में नग्न रहती है, इनके बाल बहुत छोटे छोटे होते हैं। तो ये दक्षिणी अंडमान में और मध्य अंडमान द्वीप पर, इन दोनों द्वीपों पर जारवा जनजाति निवास करती है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है अंडमान द्वीप समूह की कौन अंडमान द्वीप समूह में कौन सी चार निग्रिटो जातियां निवास करती हैं? यानी अंडमान द्वीप समूह में पूरे में चार निग्रिटो, या ये पॉइंट अवश्य याद रखना कि जो जाति निवास करती हैं क्या है, किस समूह की हैं, निग्रिटो समूह की हैं, निग्रिटो जातियां हैं ये। और ये कौन कौन सी चारों जातियां हैं जो अंडमान द्वीप समूह में निवास करती हैं, वो है एक का नाम है महाअंडमानी, दूसरा है ओंगे या ओंज, तीसरी जनजाति जारवा और चौथी है सेंटिनली। ये चार जनजातियां या चार जातियां अंडमान द्वीप समूह में निवास करती हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए, निकोबार द्वीप समूह में कौन सी दो मंगोलाइड जातियां निवास करती हैं? निकोबारी व सोमपेन। यानी निग्रिटो जातियां तो कहाँ निवास करती हैं? अंडमान द्वीप समूह में, जबकि निकोबार द्वीप समूह जो जाति निवास करती हैं वो आ, किस प्रजाति की हैं? मंगोलाइड प्रजाति की हैं। वो किस प्रजाति की हैं? निग्रिटो प्रजाति की हैं। दोनों की प्रजातियां अलग है, ये बात भी याद रखना है। और निकोबारी व सोमपेन जो जातियां हैं ये निकोबार द्वीप समूह में निवास करती हैं। अगला है अंडमान निकोबार द्वीप समूह का कौन सा क्षेत्र जैव मंडल आरक्षित है, यानी बायोस्फीयर रिजर्व है? तो वो ग्रेट निकोबार यानी महान निकोबार जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र है। उन्नीस सौ नवासी में इसको बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया था। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पाई जाने वाली बहुमूल्य लकड़ियां किन पेड़ों की हैं? तो बहुमूल्य जो लकड़ियां हैं वो पाड़ोक तथा गर्जन वृक्षों की हैं और ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह में मिलती हैं, ये पाड़ोक और गर्जन की लकड़ियाँ। Point clear. इस प्रकार दोस्तों ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह से हमने काफ़ी सारे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए और ये सभी इंपॉर्टेंट एवं सेलेक्टेड क्वेश्चन थे जो आगामी परीक्षा में आपके लिए उपयोगी साबित होंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी क्वेश्चनों को अच्छे से आप नोट कर लेना और अच्छे से याद भी कर लेना। ये हो गई हमारी वीडियो कंप्लीट। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करना है। आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लेना तथा साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस जरूर करना, जिससे हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।